जी जी।
Good evening to all. आज का हमारा जो FREE WEBINAR है वो पराशरी नाड़ी का है। ये एक मैंने खुद से एक रिसर्च करा था और खुद से, ऐसा कोई पराशरी नाड़ी पे कोई ग्रंथ नहीं है, परा, मतलब नाड़ी है पर पराशरी नाड़ी के ऊपर कोई स्पेसिफिक एस्ट्रोलॉजी ऐसा कुछ नहीं है। ये मेरे दिमाग में एक आई चीज तो उसको मैं रिवील करना चाहता था, उस पर मैंने कोर्स बनाया। ये बड़ी एक डिफरेंट चीज है। इसके ऊपर सबसे पहले मैं पीडीएफ दिखाना चाहूंगा आप लोगों को। ये पीडीएफ है, काफी सारी पीडीएफ आपको मिलेगी, लंबी चौड़ी पीडीएफ है और ये पीडीएफ आपको मिलती जाएगी और इसके सारे पेजेस आपको मिल जाएंगे और ये सारी पीडीएफ मैं आराम से सिखाऊंगा आपको। ये पूरी पीडीएफ आपको मिलेगी बहुत अच्छे तरीके से, ये सारी पीडीएफ आपको मिलेगी। पीडीएफ के अलावा जो है आपको बड़े अच्छे से इसके अंदर मैं चीज जो सिखानी है वो मैं अभी एक चार्ट लगा रहा हूं, पर मैं क्लास के अंदर ब्लैंक चार्ट लगाता हूं। देखो मैं पहले ब्लैंक चार्ट बता रहा हूं क्यों ब्लैंक चार्ट से। मैंने अपने इस एक्सपीरियंस में टीचिंग में ये पाया है कि जब आप ओरिजिनल चार्ट लगाते थे ना कोई, वहां हमेशा कंफ्यूजन होगा। कैसे कंफ्यूजन होगा, मैं पढ़ाता हूं इसी पर ही, ऐसे डी वन लिख देता हूं। इससे पढ़ने में आप मास्टरी कर जाएंगे, याद रखना मेरी बात, मास्टरी कर जाएंगे। जैसे ही स्टूडेंट बोलते हैं, आर्ग्यू करते हैं मेरे साथ, मैं बोलता हूं पहले तो आपने अपना जुपिटर खराब करा है, अब मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूं ताकि आपको इस समय आप डेमो में हैं तो आपको समझ आ जाए। जब मैंने इस चार्ट पे लगाया, मैंने कहा जी जुपिटर फिफ्थ हाउस को देख रहा है, बेनिफिशियल रहेगा। अब स्टूडेंट कहाँ गलती कर गया वो मैं बताता हूँ, सभी करते हैं। सर यहाँ बुध भी बैठा है इसका क्या होगा, सर मंगल बैठा है इसका क्या होगा, सर सूर्य बैठा है इसका क्या होगा। बस उसने चार एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछ लिए। यानी पहले मैं उसे जुपिटर की दृष्टि समझा रहा हूं, वो नहीं समझनी उसने। उसने बुद्धि कहाँ लगा दी अपनी कि मेरे यहाँ पे प्लेनेट इतने बैठे हैं, इन पे क्या इंपैक्ट आएगा सर। ये चीज जो होती है वो गड़बड़ हो जाती है। यही चीजें यहाँ पर जो है कंफ्यूजन पैदा कर देंगी और आप कभी एस्ट्रोलॉजी नहीं सीख पाओगे। अब मैं इसको बता रहा हूं, ये जो पराशरी नाड़ी है विदाउट ट्राइन है, उसमें ट्राइन होता है एक पांच नौ का नाड़ी के अंदर, इसमें ऐसा कुछ नहीं लिया जाएगा, नंबर एक। नंबर दो, <clears throat> वो नाड़ी के अलग कारक तत्व होते हैं, सूर्य का, शुक्र का, ये सब। इसमें फंक्शनल कारक तत्व लिए जाएंगे। वैदिक के अंदर फंक्शनल कारक तत्व होते हैं, ठीक है। जैसे बृहस्पति जो है पति का भी कारक होता है, गुरु का भी है। तो ये जो वैदिक के कारक के अनुसार हम चलेंगे नाड़ी के लिए। बट मैं ये क्लास में ये जरूर करूंगा, I will give you some tips and some helping technique of the nadi also, वो भी दे दूंगा और कोरिलेट सिखा दूंगा। उनको ज्यादा फायदा होगा जिनको नाड़ी पहले से आती है, उनकी तो लॉटरी लग गई।
तो मैं वो दोनों बताऊंगा। अब ये देखिए यहाँ पर क्या होता है, सैटर्न हमेशा चेंजेस को रिप्रेजेंट करता है। क्यों चेंजेस को बड़े ध्यान से समझिए। सैटर्न हमारे कर्म का कारक होता है। मैंने इस पे दो मिनट की वीडियो भी बनाई है। कर्म का कारक होता है। तो जिस अभी ये शनि महाराज आए हैं जैसे कुंभ राशि में, तो कुंभ राशि अपनी राशि में आए हैं, तो कुंभ राशि में आपको आपके कर्मों के अनुसार फल देंगे हर राशि में। ये मत सोचिए वहां जो ग्रह बैठा है, शुक्र मित्र ग्रह बैठा है पॉजिटिव है, केतु उसका एनिमी है तो उसको पसंद नहीं है। देखो आपके घर में कोई शत्रु व्यक्ति आके बैठ जाए आपको अच्छा थोड़ी लगेगा, समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो इसी तरह आपके कर्मों के अनुसार वो कर्म आपके वर्तमान भी होंगे और पूर्व जन्म के भी कर्म होंगे, तो शनि चेंजेस लाएगा आपके कर्मों में, राशि अनुसार लाएगा और जो ग्रह बैठे हैं उनके अनुसार भी लाएगा। क्लियर हो गया? अब आगे चलते हैं। जुपिटर जो है अभी आपके मीन में चल रहे हैं, यहां चल रहे हैं जुपिटर। जुपिटर का अर्थ होता है कि आपके पॉजिटिव इवेंट्स होने हैं, पॉजिटिव इवेंट्स। बात क्लियर है? पॉजिटिव इवेंट्स होंगे, ये बस मोटी सी बात याद रखनी। जुपिटर जहां जाता है, अब लोग कहते हैं जी मेरे तो छठे घर में आ गया जुपिटर, क्या है भैया? छठा घर शत्रुओं का है तो शत्रुओं को शांत कर देगा, कोई बढ़िया फायदा नहीं करेगा। छठे घर में जुपिटर खराब होता है, बट शत्रु तुम्हारे शांत रहेंगे, वो तंग नहीं करेंगे। क्लियर है? तो इस तरह से हम लेंगे। और राहु, राहु तो जहां जाएंगे नेगेटिव अप्रोच देंगे। अब देखो मान लीजिए यहां पर राहु है किसी का थर्ड हाउस में और इस समय एक नंबर राशि में है, अगर किसी का हो तो शेयर कर सकता है। थर्ड हाउस में जब भी राहु आएगा ये कम्युनिकेशन में डिस्टर्बेंस पैदा करेगा। कैसे? आपका मोबाइल में दिक्कत कर देगा, आप नया लेंगे। आपके लैपटॉप में दिक्कत कर देगा, आपको सॉफ्टवेयर नया डलवाना पड़ जाएगा। समझ आ रहा है? थर्ड राहु जहां जाएंगे वहां चेंजेस लाएंगे as per the house. Clear है? ये समझना है हमें। अब आगे चलते हैं, अच्छे से बताते हैं। इस कोर्स के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो रूल्स, जिसे मुझे बड़े प्यार से और बड़े इजी वे में पढ़ाने हैं। अगर रूल आपको नहीं समझ आए तो अर्थहीन हो जाएगा सारा। और जैसे ही समझ आया ना आपको रूल, मैं चैलेंज ठोक रहा हूं, आप मास्टरी आ जाएगी आपको एस्ट्रोलॉजी के अंदर। ये गारंटी मैं लूंगा, डेमो में पहले ही कह रहा हूं मैं, ये गारंटी लूंगा। अब आपको एक बहुत अच्छा सीक्रेट बताता हूं। मान लीजिए यहाँ पर जो है जुपिटर बैठा है सात नंबर में, क्लियर है? और मान लीजिए यहाँ पर बारह नंबर में शुक्र बैठा है, तो एक्सचेंज ऑफ हाउस हुआ।
ऐसा व्यक्ति गॉड गिफ्टेड नॉलेज वाला होता है, उसको किसी गुरु की जरूरत नहीं होती। उसको दो दो गुरु मिले हैं इस जन्म में, एक राक्षसों के गुरु मिल गए शुक्राचार्य और एक देवताओं के गुरु जुपिटर। ऐसा आदमी किताब पढ़ के भी टीचर बन जाएगा। किसी भी चीज को काम करते हुए देख ले, he is a master of that technique, यानी उसके पास इतनी दिव्य शक्ति दी हुई है। ये एक्सचेंज का रूल यहां बता रहा हूं वैदिक के अंदर, नाड़ी में भी आप यूज कर सकते हैं अगर आपको आती है। बात क्लियर है? ऐसे आदमी में सेल्फ लर्निंग का भगवान ने गॉड गिफ्टेड दिया होता है। दूसरा किसे दिया होता है, एक और बता देता हूं। कहीं पे भी सूर्य के साथ प्लूटो बैठा हो, ये बंदा अपने से ही सीखेगा, इसको टीचर मिलेगा ही नहीं इस जन्म में। सूर्य के साथ प्लूटो बैठा हो, ये अलग, अलग है, एक अलग प्रकार की astrology, but I would like to share with you, तो इट्स ओके। चलते हैं। अब मैं एक टेक्निक जैसे बता रहा हूं, चंद्रमा के साथ शुक्र बैठा है। अब नाड़ी में हम पढ़ते हैं ये पैसा है और ये खर्चा है, ये ब्लेमिश है और ये फीमेल को रिप्रेजेंट करता है। अब यहाँ क्या है, यहाँ पर शुक्र जो है पत्नी का कारक होता है, वहां पे भी पत्नी का कारक होता है। चंद्रमा बहन को रिप्रेजेंट करता है तो पत्नी की बहन होगी, बड़ी बहन हो सकती है। क्योंकि जब तक वो बैचलर थी तब तक मीनिंग अलग था, जब उसकी शादी हुई, शादी के बाद वो ट्रैवलिंग पर जाएगी, यानी हनुमान, उनका हनीमून जो है आउट ऑफ द स्टेशन हो गया। एक सिंपल पॉइंट ले लिया हमने, बात क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। मंगल के साथ हमने कहा राहु बैठा है, तो जिस नेटिव के भी मंगल के साथ राहु बैठा हो, वो जो है अपने भाई बहनों के साथ रह रहा है, तो मंगल छोटा भाई हुआ। अगर आप अपने छोटे भाई के साथ रह रहे हैं तो राहु उसे जीने नहीं देगा, राहु जीने नहीं देगा उसे। या तो छोटा भाई दूर चला जाए या बड़ा भाई हट जाए, तभी तरक्की आएगी जीवन में, अन्यथा नहीं आएगी। ये बात याद रखिए। और अगर वो भाई के साथ, जिसके चार्ट में उसको भी दिक्कत आनी है, क्योंकि भाई के साथ रह रहा है। अब इसमें मैं दो प्रकार की टेक्निक पढ़ाऊंगा आपको। क्या दो प्रकार की? एक ये दशा लिखा हुआ है आपके लिए, एक बिना दशा के कुंडली पढ़ाई जाएगी, बिना दशा के आप इजीली कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं बिना दशा के। और एक दूसरा है विद दशा, दोनों एंगल पढ़ाए जाएंगे। विद दशा कैसे आप प्रिडिक्शन कर सकते हैं, ये बड़ी अच्छी चीज है।
बिना दशा के विद दशा, दो प्रकार से पढ़ाया जाएगा, ठीक है। अब जैसे मैं बताता हूं आपको, इसमें ट्रांजिट का बहुत जबरदस्त रोल होता है, जिसे काफी हद तक आप बिना दशा के यूज भी कर सकते हैं। अब मान लीजिए पहले घर में शनि का गोचर हो फर्स्ट हाउस में, या फर्स्ट हाउस के लॉर्ड के ऊपर, लॉर्ड कहाँ बैठे हैं? मंगल महाराज ये बैठे, यहाँ शनि का गोचर हो। अभी हमने सिर्फ लॉर्ड का है। अब क्या होता है कि अगर ऐसे चार्ट लेकर पढ़ाया जाए ना, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, साहब इसके साथ मरकरी बैठा है, सूर्य बैठा, क्या होगा? अरे बुद्धि विवेक से चलो, उतना थोड़ा बहुत चेंज आएगा, वो ग्रह भी अपना प्रभाव डालेंगे, बस छोटी सी बात है। जब आप साथ वाले प्लेनेट को फोकस करेंगे, you will get lot of difficulty to follow और to understand the theory of Parashari nadi astrology. अब क्या है कि ये अब जब जातक के लगन में शनि आता है प्रथम भाव में, तो अपलिफ्टमेंट होती है लाइफ में, क्योंकि काल पुरुष कुंडली से या चर राशि होती है जो स्टार्टिंग की राशि है, यानी लाइफ में बहुत अच्छी स्टार्टिंग करना चाह रहा है और अपने आप को बदल रहा है, अप, अपने बेटरमेंट के लिए बदलना चाह रहा है, ठीक है। तो इस तरह से होता है। बात क्लियर हो गया? अगर इसी जगह बृहस्पति आ जाए तो सोने पर सुहागा है ट्रांजिट में, ठीक है। जुपिटर आ गया, ये पहला भाव जो होता है केंद्र भी होता है और त्रिकोण का स्वामी भी होता है, दोनों चीजें होती हैं, केंद्र का भी स्वामी है और त्रिकोण का भी स्वामी है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो पंचम भाव पे भी दृष्टि आई, नवम भाव पर भी दृष्टि आई, लगन पे ही तो बैठा है, तो ये दृष्टियां उसको जीवन में पॉजिटिव देती चली जाएंगी। अभी हमने दशा नहीं लगाई, ठीक है ना। अब जैसे ये किसी के यहाँ जुपिटर आया हुआ है, यहाँ जुपिटर आया हुआ है, तो यहाँ जुपिटर आने से इस हाउस को अपलिफ्ट करेगा। ये मेरे ही स्टूडेंट का है, राजू चक्रवर्ती फ्रॉम सुंदरबन वेस्ट बंगाल से, तो ये लगन को भी इसने अपलिफ्ट कर दिया, फिफ्थ हाउस को भी। तो इसने तीन चार मेरे एस्ट्रोलॉजी के कोर्स किए, तो एस्ट्रोलॉजी पे इसका बड़ा तगड़ा रुझान चला गया और बहुत अच्छे से सीख गया ये काफी हद तक, ठीक है। इसी तरह अब हम राहु का मैंने पहले बता दिया, राहु जहां पे भी जाएगा, जिस हाउस में जाएगा उस हाउस में डिफिकल्टीज देगा। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि राहु थर्ड हाउस में आया है, थर्ड हाउस में आने की वजह से कम्युनिकेशन में दिक्कत देगा। इसने जहां भी जाना है साथ दिक्कत ही देनी है, कोई अच्छा काम नहीं करना है आपके लिए। राहु ने सिर्फ दिक्कतें पैदा करनी है आपको। उस एरिया में उस हाउस के कारक तत्वों को छेड़ेगा, आप बात समझ गए, उस हाउस के कारक तत्वों में कमियां ला देगा। जिस ग्रह के साथ बैठेगा उस ग्रह को भी तंग करेगा। ये बात आप समझकर चलिए, ठीक है, केतु जहां जाएगा, जैसे ये देखिए मैं आपको बताता हूं, केतु सात, यहाँ सात नंबर में आजकल ट्रांजिट कर रहे हैं केतु महाराज। तो केतु जहां पे भी ट्रांजिट करेगा, बस एक ही लाइन याद रखनी है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कोर्स नहीं है ये। ऑल ऑफ सडन कुछ ना कुछ होता रहेगा, ऑल ऑफ सडन चेंज करता रहेगा उस हाउस से रिलेटेड, ऑल ऑफ सडन किसी भी हाउस में। अगर भाग्य में केतु आ गया तो भाग्य में परिवर्तन अचानक ला देगा, टेंथ हाउस में केतु आया तो टेंथ हाउस में अचानक परिवर्तन ला देगा, जहां बैठेगा केतु वहां अचानक परिवर्तन ला देगा। ठीक है, अब हमने ये किया, बात क्लियर है। आगे चलते हैं, मैं इसमें ज्यादा टेक्निक रिवील नहीं करूंगा। अब जैसे मैं एक कुंडली से आपको समझाता हूं, एक सेकंड रुकिए, मैं एक कुंडली पर आता हूं, फिर आपके साथ आगे चलता हूं। ये देखिए डी वन चार्ट है, यहाँ हमने लिखा बारह, लेकिन बेहतरीन मैं क्लास में टेक्निक रिवील करूंगा। अगर जरा सी भी लाइन में बोल गया ना तो बहुत सारे मास्टरी कर जाएंगे इसमें। तो बहुत इजी सूत्र है, दिमाग पे जोर ही नहीं देना। अगर जोर दिया तो फायदा क्या हुआ पढ़ाने का। जुपिटर, शनि आ गया, केतु आ गया, मंगल आ गया, बुध आ गया, आ गया सूर्य और शुक्र आ गया। बात क्लियर हो गया? पूरा मैं क्लास में पढ़ाऊंगा, उसका एक पार्ट समझा रहा हूं। जुपिटर कौन है? आई मी माई सेल्फ। इसके सेवंथ हाउस से लॉर्ड देखिए कौन बनता है? बुध। कहां बैठा है? ये बैठा बुध। जुपिटर से कहां बैठा है? जुपिटर से छठे घर में, सिक्स हाउस में। मैरिज खराब पक्की होगी, निश्चित मान के लिए बात करता हूं, अपने पास दिमाग नहीं है। हमने ना दशा लगाई, ना नक्षत्र लगाया, कुछ नहीं लगाया। एक मिनट में हमें मैरिज पता लग गई अगले की। दो सूत्र इसके अंदर और डालेंगे, वो भी नहीं मैंने बताए, वो मैं क्लास में अच्छे से पढ़ाऊंगा। एक झलक से देखो, कुछ नहीं देखा हमने। डी वन चार्ट ही देखा, ना डी नाइन देखा, ना डी टेन देखा, ना अपने कोई चार्ट देखना ही नहीं है, अपने पास दिमाग ही नहीं है। एक झलक में हमें पता लगेगा। और बहुत सारी इसके अंदर चीजें छुपी हुई हैं जिसे मैं रिवील जो है क्लास के अंदर बेहतरीन तरीके से दूंगा। अब आपको एक कुंडली दिखाता हूं जिसे मैं क्लास में जरूर पढ़ाना है। वो कौन सी कुंडली है देखिए, जैसे ये मिथुन लगन है, क्लियर है सर? ये बृहस्पति जो है यहाँ का लॉर्ड बना टेंथ हाउस का, sitting in the eleventh house. मान लीजिए उसका बृहस्पति ग्यारहवें घर में बैठा है। अब आपको तो बड़ा अच्छा राजयोग दिख रहा है भाई, दसवें घर का मालिक होकर के लाभ के स्थान में बैठा है जुपिटर, बैंड बजा देगा इसका, वो मैं क्लास में सिखाऊंगा कैसे बैंड बजता। यहाँ तो आपको बड़ा अच्छा दिखा, कुंडली कोई भी देखेगा ना पहली दृष्टि में उसको बहुत बढ़िया दिखेगा कि यार उसके दसवें घर का स्वामी ग्यारहवें घर में बैठा तो उसको लाभ मिलेगा। भैया लाभ लोग कुछ नहीं मिलना, ठीक है। आगे चलते हैं, अब मैं थोड़ा सा और अच्छे से रिवील करता हूं। ये डी वन चार्ट है, सैटर्न आया यहाँ पर ट्रांजिट का लगन में, दिस इज असेंडेंट लगन के अंदर। तो क्या होगा, लाइफ में न्यू बिगनिंग होगी, न्यू बिगनिंग। आदमी के एटीट्यूड चेंज होगा पॉजिटिव वे में, पॉजिटिव वे में चेंज होगा, ठीक है। अपनी पर्सनालिटीज को चेंज करेगा, पर्सनालिटी भी चेंज कर डालेगा आदमी, ठीक है। और जॉब भी एक अच्छी जॉब को पकड़ना चाहेगा, बहुत शानदार, क्योंकि शनि की काल पुरुष कुंडली में दस नंबर राशि यहीं आती है ना, हल्का सा हिंट दे रहा हूं यहाँ पर, दस नंबर राशि यहीं आती है, काल पुरुष कुंडली एक है। कभी भी इसको ऐसे नीच मत समझना, अरे भैया केंद्र का स्वामी होके केंद्र और त्रिकोण भाव में है, राजयोग है ये शनि का। खामखा ज्यादा जल्दबाजी ना करें नीच का समझने की, तो ज्यादा अच्छे तरीके से मैं क्लास में बताऊंगा आपको। तो उसकी मैरिज में भी हेल्प करेगा। आप पूछो जी मैरिज में क्यों हेल्प करेगा? भैया सेवंथ हाउस को, स्पाउस को देखा उसने, स्पाउस को देख लिया, सेवंथ हाउस क्लियर है। और कई बारी ये घर तक शिफ्ट करा देता है लगन में आकर के। क्लियर हो गया? यहां तक आगे चलते हैं, नेक्स्ट बताते हैं जुपिटर का, जो मैंने अभी एक एक लाइन बोली, थोड़ा सा अच्छे से मैं बता रहा हूं। अब मान लीजिए ये लगन है, असेंडेंट है, इसमें जुपिटर आया। अब जुपिटर आएगा क्या होगा? अब मैं पहले एक चीज बताता हूं, किसी के केंद्र में कोई ग्रह ना हो, it shows lack of confidence. जैसे ही जुपिटर लगन में ट्रांजिट में आता है किसी की भी कुंडली में, आप देखना आदमी में कॉन्फिडेंस आ जाता है।
सिंपल सी बात है, इजी वे सीखने को मिलेगा आपको, कोई दिमाग नहीं लगना अपने को। क्या आया सबसे पहले? कॉन्फिडेंस आ गया आदमी में, उसका पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप बहुत अच्छा हो गया। कुछ लोग नेगेटिव बात करते रहते हैं, पर ऑल ऑफ सडन आप देखते हैं यार इसमें अब पॉजिटिव थिंकिंग आ गई है। कैसे आ गई? क्योंकि जुपिटर ट्रांजिट कर गया लगन में, उसकी सोच को बदल रहा है वो। पॉजिटिव एटीट्यूड बनाइए, ठीक है। उसके पास सबसे अच्छी चीज है अपॉर्चुनिटी मिलेंगी बहुत ज्यादा, किसी भी हो, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, सोसाइटी से रिलेटेड हो, कोई भी अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी मिलेंगी। फिर लगना क्या है? आई मी माई सेल्फ, हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है ना लगना, आई मी माई सेल्फ। तो आप अगर बीमार थे, क्या थे बीमार, तो आपको डॉक्टर अच्छा मिलेगा, आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी। बात क्लियर हो गया? बड़ी सुंदर सी हेल्थ इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। आदमी अपने कार्य क्षेत्र में सक्सेसफुल होगा, वर्किंग एरिया में सक्सेसफुल हो जाएगा, वर्किंग एरिया में। क्लियर है? दूसरा, जो उसको प्रॉब्लम्स आ रही थी लाइफ के अंदर, उसका उसे हल मिलना चालू हो जाएगा। अब आप पूछोगे जी हल कैसे मिल रहा है? भैया ये भाग्य भाव को देख रहा है, काल पुरुष कुंडली से नौ नंबर उसकी खुद की राशि आती है, तो वो जो उसके प्रॉब्लम एरिया थे, अब भाग्य साथ दे रहा है, उसका प्रॉब्लम एरिया रिड्यूस होता जा रहा है। बात क्लियर हो गया? उसका भाग्य अब उसके साथ चलेगा। क्लियर हो गया? आगे चलते हैं। अभी मैंने राहु को थर्ड हाउस में बैठाया, अब मैं राहु को लगन में बिठाता हूं। राहु लगन में बैठने से लैक ऑफ कॉन्फिडेंस दे देगा। किसी का भी वो चेक कर ले, अगर उसके लगन में राहु गोचर कर रहा है, सबसे पहले लैक ऑफ कॉन्फिडेंस क्रिएट कर देगा। क्लियर है? लैक ऑफ करेज कर देगा। आदमी जैसे बिजनेस में उसको भाई माल देना है ना, उधार देना है, पहले दस हजार का देता था, पच्चीस हजार का उधार देना पड़ेगा, तो उसमें करेज नहीं आएगा, वो दे नहीं पाएगा, द्वंद में रह जाएगा। ठीक है। फिर उसका जो सोचने का तरीका है, सोच कुछ रहा है कर कुछ देगा, यानी ट्विस्ट इन द थिंकिंग, सोचने में दो प्रकार के द्वंद पैदा कर देगा, क्योंकि राहु लगन में है। बात क्लियर है? राहु जल्दबाजी का ग्रह है, हर काम जल्दी चाहिए। जब काम जल्दी नहीं होगा तो क्या आएगा इसको? गुस्सा।
बात क्लियर? गुस्सा आएगा, छोटी छोटी बात पे गुस्सा करना चालू हो गया। अरे भैया चाय बनने में भी पांच मिनट लगते हैं, तीन मिनट लगते हैं यार। नहीं जी मेरे को तो अभी दो मिनट में ही चाय चाहिए, ये कोई बात नहीं होती है, ठीक है। फिर एक अच्छी चीज होती है, जो मोटे लोग हैं ना उनको फायदा करेगा, उनका वेट रिड्यूस कर देगा, तो टेंशन इतनी लेनी है उन्होंने। यहां पर राहु आके वेट लॉस करा देता है। बात क्लियर हो गया? <coughs> वेट लॉस पक्का कराता है, ठीक है। अब मैं आता हूं इसके ऊपर, केतु के ऊपर। यही हमारे इंपॉर्टेंट ग्रह हैं बस। केतु के ऊपर आए, ओ सॉरी ये यहां पर ये लिखना था बाबा, असेंडेंट। केतु आया, केतु जो भी घटेगा सडन होगा, हर चीज पता भी नहीं लगेगा, हर चीज सडन होगी, कोई सर्टेनिटी नहीं होगी। दूसरा, कुछ लोग दाढ़ी रख लेते हैं, चाहे वो फ्रेंच कट स्टाइल में या पूरी दाढ़ी रख लें। जब केतु लगन में आता है तब कराता, फीमेल के लिए नहीं है, पर ये टेक्निक हंड्रेड परसेंट वर्क करे इसकी कोई गारंटी मैं नहीं लेता, पहले बता रहा हूं। Most of the people what they do, they have a beard during the period of Ketu. जब केतु निकल जाता है तो दाढ़ी भी निकल जाती है कईयों की, या कई रख लेते हैं, मेंटेन कर लेते हैं। तो इस तरह से ये चीजें हैं, परंतु मैं कोई भी चीज ज्यादा वो नहीं है कर रहा हूं। अब मैं इसके अंदर सबसे बढ़िया सूत्र बहुत अच्छे से कराऊंगा, जो मैंने अपनी नाड़ी की क्लास में एक झलक दी थी कि आप लिखकर कैसे देंगे नंबर ऑफ पॉजिटिव ईयर्स, लिख कर दो किसी को, और उसका कैसे पता लगेगा किस एंगल से और किस हिसाब से ये पॉजिटिव ईयर होंगे। मैं तो क्लास में हाउस वाइज बहुत अच्छे से समझाऊंगा ना। नंबर दो आएगा आपको नंबर ऑफ नेगेटिव ईयर्स, लिख कर देंगे आप। और मैं अपनी क्लास में जो ज्वाइन करेंगे उनको ये क्लास में बताऊंगा, चेक करो भाई अपनी एज में, इस एज में नेगेटिव इवेंट हुआ या नहीं हुआ। मतलब आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी वाली टेक्निक मिलेगी, पॉजिटिव ईयर नेगेटिव ईयर, ठीक है। मेरी जो ड्राफ्टिंग, ये मैंने आपके लिए जो पीडीएफ ड्राफ्ट किया है, इसमें एक हैंडी टेबल भी बनाया हुआ है, हैंडी टेबल, शॉर्ट टेबल एक आपके लिए, सो दैट आप इजीली बता दें शॉर्टकट में, यहाँ केतु बैठा है, यहाँ राहु बैठा है, छठे घर में बैठा अच्छा ये होगा, सातवें घर में बैठा है शनि, अच्छा ये होगा, एक झटके में बता दें आप। वो तो डिटेल में बाद में है, पर आप कहीं पे भी खड़े हैं एक सेकंड में कैसे बता देंगे, बता देंगे। तो दो प्रकार से चीजें सिखानी है आपको, एक मेरे को दशा से सिखाना है, नंबर एक विद दशा।
पहली टेक्निक, दूसरी होगी विदाउट दशा। ये दो तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा ताकि आपकी मास्टरी हो जाए और एक झटके के अंदर आप किसी की भी इंटरप्रिटेशन आराम से कर दें। एक आदमी दस पांच घंटे लगा रहा है, कुंडली का ये हिस्सा पलट रहा है, डिग्री देख रहा है, नक्षत्र देख रहा है, आप दो सेकंड में बताओ, वो टेक्निक आपके हाथ लगेगी। बस इस चीज पे मैंने रिसर्च करी थी और उसी पर मैंने कोर्स बनाया ये। मैं जानबूझ के कुछ भी ज्यादा एक्स्ट्रा रिवील नहीं कर रहा, मैं क्लास में बेहतरीन दूंगा इसको, क्योंकि जरा सा भी मैं इस पे कुछ दो लाइन से भी समझा गया ना, बचा ही कुछ नहीं, फिर आगे टेक्निक हाथ में आपके। इतनी इजी टेक्निक है। किसी को एबीसीडी आता है ना ज्योतिष का, वो मास्टरी कर गया, और जिसको आती है ज्योतिष वो तो सुपर हिट गया। बाकी किसी को कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ सकता है, कोई क्वेरी हो मेरे से पूछिए, कोई मना नहीं है। हाँ जी सर, किसी को कोई क्वेरी है तो मेरे से पूछिए। धर्मेंद्र जी आपकी कोई क्वेरी है? महाराणा जी आपकी कोई क्वेरी है?
नहीं सर।
चलिए ठीक है। रमीला जी आपकी तो होगी नहीं, आपको तो इजीली समझ आ गया।
जी सर।
हाँ, इसकी एक टेक्निक मैंने आपको पॉजिटिव की पढ़ा दी हुई है, लेकिन वो पूरी नहीं पढ़ाई, पूरी तो इसी कोर्स का हिस्सा है, लेकिन फिर भी मैं उसको कोर्स में गिफ्ट में दे गया आपको, लेकिन इसको डेप्थ में आएगा अब आपको क्या बेनिफिट होगा मुझे, कौन से साल में क्या बेनिफिट होगा वो आपको इजीली, और नेगेटिव होगा तो कितना नेगेटिव होगा एक झटके में पता लग जाएगा।
जी। हाँ। जी जी।
वो ईयर्स लिख के रख लो, ये मेरे लाइफ के पॉजिटिव ईयर है, मेरे लाइफ के नेगेटिव ईयर है, बात खत्म।
<laughs> जी सर।
ठीक है सर, चलिए, have a good day, good night to all of you, thank you for attending the webinar, thanks a lot.
Thank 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 you sir, thank you sir.
प्रणाम सर, गुड नाइट।
प्रणाम प्रणाम।